नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। आज बात करते हैं अब व्यक्तित्व विकास को प्रभावित करने वाले कारकों की, कि व्यक्तित्व विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो आपकी पर्सनैलिटी को प्रभावित करते हैं, व्यक्तित्व के विकास को प्रभावित करते हैं। सबसे पहले बात करें वंशानुक्रम का प्रभाव। वंशानुक्रम का प्रभाव देखें, सबसे पहले बात कर लें स्किनर तथा हैरी में उनके संदर्भ में क्या कहते हैं। मनुष्य का व्यक्तित्व जो है स्वाभाविक विकास का परिणाम नहीं है, उसे अपने माता-पिता से कुछ निश्चित शारीरिक, मानसिक और संवेगात्मक ये व्यावसायिक जो शक्तियां हैं प्राप्त होती है। कहते हैं कि ये कुछ ना कुछ जो है यानी कि स्वाभाविक रूप से ये परिणाम नहीं है उसका व्यक्तित्व का विकास का, उसे जो अपने माता-पिता से कुछ निश्चित जो शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक जो व्यावसायिक शक्तियाँ होती है वो प्राप्त होती है। बात करें फिर जैविक कारकों का प्रभाव, फिर शारीरिक रचना का प्रभाव भी पड़ता है, दैहिक प्रवृत्तियों का, आपकी जो शारीरिक रचना, आपकी यानी कि जो प्रवृत्ति कैसी है, मूल प्रवृत्तियाँ वगैरह, ठीक है। मानसिक योग्यता का प्रभाव पड़ता है, आपकी विशेष रुचि किसमें है उसका भी प्रभाव आपके व्यक्तित्व पर पड़ेगा। भौतिक वातावरण, आपके जो बाहर का जो वातावरण है उसका प्रभाव भी आपके व्यक्तित्व पर पड़ेगा। सामाजिक वातावरण का प्रभाव देखें तो गैरेट के अनुसार बात करें, मनुष्य के समय से ही बालक का व्यक्तित्व उस समाज के द्वारा जिसमें वो रहता है निर्मित और परिवर्तित किया जा सकता है। गैरेट कहते हैं कि जन्म के साथ ही बात करें तो बालक का व्यक्तित्व उस समाज के द्वारा जिसमें वो रहता है, उस समाज के द्वारा जिसमें वो रहता है उसमें निर्मित भी कर सकता है और परिवर्तित भी किया जा सकता है। अब सांस्कृतिक वातावरण का प्रभाव भी पड़ता है, विद्यालय का प्रभाव भी पड़ता है, परिवार का प्रभाव भी पड़ता है। ये बात थी व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारकों की। अगले वीडियो में जानेंगे और भी व्यक्तित्व के बारे में। इस वीडियो को आगे बढ़ाएं, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।